आजकल बाजार में मिलने वाले प्रोटीन प्रोडक्ट्स का सेवन बहुत जादा बढ़ गया है। खास ओर पर जिम जाने वाले फिट रहने के लिए इसका जादा इस्तमाल कर रहे हैं। कंपनी आपने प्रोडक्ट्स को लेकर दावा कर रही है कि इससे बौड़ी अच्छे बनती है लेकिन हकीकत इससे भी परे हो सकती है। बेशक प्रोटीन शरीर के लिए फाइदे मन्द है लेकिन मार्केट में मिलने वाले प्रोटीन प्रोडक्ट्स जैसे सपलेमेंच पाउडर, शेक का जादा सेवन्च सेहत के लिए ख़तरा बन सकता है। क्योंकि बजार में मिलने वाले प्रोटीन प्रोट्फ में स्टेरोइट मिलाए जाता है जो हड्यों के लिए घातक हो सकता है यही कारण है कि लोग कन्फ्यूज है कि प्रोपर प्रोटीन होता है या नहीं तो आए चांदे हैं इसके पाइदे और नुक्सां क्या आपको मालूम है कि आखिर प्रोटीन में क्या होता है? प्रोटीन प्रमुख पोशक कत्व है, जो शरीर के लिए बहुत जरूरी होता है. ये large molecules है, जो cells के सही तरह का काम करने के लिए जरूरी है. Body के cell, tissue और organ का regulation प्रोटीन के बिना होना possible नहीं है. आपको बता दे कि प्रोटीन तीन तरह के होते हैं. Complete Protein जो Animal Food जैसे Daily Products, अंडे, मीट से मिलते हैं. Incomplete Protein जो Beans, चना मतर से मिलता है. तो वही Complimentary Protein जो दो Food से मिलता है, जैसे Rice और Beans. शरीर को कितने प्रोटीन की जरूरत? एक आम इंसान के शरीर के हर किलोग्राम के हिसाब से एक ग्राम प्रोटीन की जरूरत होती है. अगर किसी का वज़न सत्तर किलो है, तो उसे सत्तर ग्राम प्रोटीन की जरूरत होती है. Protein प्रोटक्स लेने के नुक्सान आपको insulin लेवल बढ़ सकता है. ये प्रोटीन कीड्मे को नुक्सान पहुंचा सकता है. आपको पाचन से जुड़ी समस्याई हो सकती है. और आपके blood में ये acid का लेवल बढ़ा सकता है.